अच्छा यह दी-file method brackets है brackets में आपको variable भी दिया है constant भी दिया है with its sign सबसे पहले आपने यह solve करना है कि यह first आपने एक sentence याद रखना है first outer inner last first outer mean यह first है first को सबसे पहले हम किसे multiply करेंगे outer यानि outer mean जो आपके bracket से बाहर है यानि इस 2x को पहले multiply करेंगे x के साथ और उसके बाद इसी first को यहां हम इस से multiply करेंगे ठीक है यानि पहले हम 2x को multiply करेंगे x के साथ और उसके बाद 2x को multiply करेंगे 3 के साथ ये देखे अच्छा inner last inner last mean inner क्या है ये रहा inner minus 3 minus 3 को हम बाद में करेंगे यानि फर्स्ट पहले तो हमने किस से किया 2x से किया अब बारी आ रही है 5 की अब ये जो हम आ रहा है inner इसको हम यानि इसको हम इस से करेंगे first number से यानि ये भी तो आपका outer हुआ ना बाहर का यानि इस bracket से बाहर के number minus 5 ये देखें minus 5 को x के साथ multiply करेंगे और उसके बाद minus 5 को 3 से multiply करेंगे तो आपने याद रखना है first outer inner last अच्छा सबसे पहले तो हमने फिर inner last यानि जो बाद वाला number है तो इसको हमने multiply किया x के साथ ये लिए और फिर इसी minus 5 को multiply किया 3 के साथ अब हम इदर आ जाते हैं इन सब को multiply करते हैं 2 1s are 2 और x और x इसकी power 1 1 और 1 2 यानि 2 x square हो गया इसी तरह यहाँ 2 3s are 6 and x यह भी हमने no down कर लिया अब यह minus 5 को x से multiply करेंगे minus 5 1s are minus 5 और यह रहा x इसी तरह minus 5 को 3 से multiply करेंगे तो minus plus minus और 5 3s are 15 अच्छा जब यह पूरा complete step हो जाएगा तो इसके बाद एक चीज़ हमारी रहती है middle middle के दोनों number को हम इस तरह से solve करेंगे यह नहीं यहां हमारे पास अगर sign बड़े number की plus है तो हमारे answer में भी sign plus की आईगी और plus लगाने की ज़रूरत नहीं है अच्छा plus minus होता क्या है minus six में से five minus करेंगे one तो one लिखने की ज़रूरत नहीं है तो यहां के आजाएगा x ठीक है यह देखे उन्हों को solve करके plus x और यह रहा minus 50 तो यह method कहलाता है first, outer, inner, last यानि पहले आप बाहर वाले bracket से solve कर देंगे और फिर जो inner है यानि जो अंदर वाला number है उसको last में से solve करेंगे